नमस्ते दोस्तों, आज का वीडियो अत्यंत महत्वपूर्ण है। यह वीडियो आपको अंत तक देखना है और इस वीडियो को सबके साथ में शेयर भी करना है। यह एक रिपोर्ट है जिसको तैयार किया है फ्रेड बर्टन और स्कॉट स्टीवर्ट ने। वो बताते हैं कि स्पेनिश पुलिस ने 19 जनवरी को बार्सिलोना में अपार्टमेंट, इमारतों और एक मस्जिद और प्रार्थना हॉल पर लगातार छापे मारे, जहां से उन्हें बम बनाने की बहुत सारी सामग्री और 14 लोग उसके सहित मिले। जब उनसे पूछताछ की गई तो पता लगा कि वो शहर में एक लक्ष्य पर हमला करने की योजना बना रहे थे। स्पेन के आंतरिक मंत्री अल्फ्रेडो पेरेज रुबालाला ने कहा कि हिरासत में लिए गए इस्लामवादी एक सुसंगठित समूह से जुड़े हुए हैं और जो कट्टरपंथिता में बहुत आगे निकल चुके हैं। बार्सिलोना में एक मुस्लिम नेता को कुछ मीडिया रिपोर्ट्स में 14 संदिग्धों के रूप में कॉट किया गया था, जिसमें से कि 12 पाकिस्तानी थे, एक भारतीय और एक बांग्लादेशी भी था। ये सभी लोग तबलीगी जमात नाम की एक पाकिस्तान आधारित समूह के संगठन के सदस्य थे। तबलीगी जमात का नाम आतंकवाद से संबंध में पहले भी कई बार सामने आ चुका है, जिसमें से कि मुख्यतः अक्टूबर 2002 में पोर्टलैंड सेवन और सितंबर 2002 लाकवाना संयुक्त राज्य अमेरिका में छः मामले, साथ ही अगस्त 2006 में लंदन से हवाई मार्ग पर बम विस्फोट करने की साजिश भी शामिल है। 7 जुलाई 2005 लंदन भूमिगत बम विस्फोट और जुलाई 2007 में लंदन और ग्लासगो स्कॉटलैंड में बम विस्फोट का प्रयास किया गया था। यहाँ पर हम बात करेंगे दोस्तों ग्लोबल जिहादवाद और तबलीग की उसमें भूमिका के बारे में। वास्तव में तबलीगी और जिहादवाद की दुनिया के बीच में बहुत गहरे संबंध हैं। सबसे पहले समूह और व्यापक जो कट्टरपंथी अतिवादी देवबंदी साठगांठ के बीच में ना दिखने वाले अप्रत्यक्ष संबंध के भी काफ़ी सारे प्रमाण मिल चुके हैं। यह संगठन शिया संप्रदायी समूहों, यानी कि जिनको कहा जाता है कि वो इस संगठन से नहीं जुड़े हुए हैं, उनके भी कुछ लोग अप्रत्यक्ष रूप से इसमें जुड़े हुए हैं। साथ ही साथ कश्मीरी आतंकवादी और तालिबान से बना पूरा का पूरा जाल इसके चारों ओर बुना गया है। यह लिंक एक माध्यम प्रदान करता है जिसके माध्यम से तबलीगी लोग जो समूह के राजनीतिक कार्यक्रमों से असंतुष्ट होते हैं, वो लोग तबलीग की कक्षा को तोड़ सकते हैं और आतंकवादी संगठनों में शामिल हो सकते हैं। इस साठ-गांठ की एक स्पष्ट अभिव्यक्ति है तबलीगी जमात। जिहाद बी अल सैफ, यानी कि तलवार के माध्यम से जिहाद करना। जिहाद बी अल सैफ की स्थापना पाकिस्तान के तक्षशिला में हुई थी। इसका एक कथित आतंकवादी था जिस पर उन्नीस सौ पचानवे में पूर्व प्रधानमंत्री पाकिस्तान की बेनजीर भुट्टो के खिलाफ तख्ता पलट की साजिश करने का आरोप भी लगाया गया था। फिर भी संगठन की अत्यधिक गोपनीयता के कारण से इस बारे में बहुत कम लोगों को ही पता है, यानी कि इसका बाहरी जो शांतिपूर्ण रुख है वो दिखाने के दांत कुछ और हैं और अंदर खाने के दांत कुछ और हैं। टीजे संगठन इस्लामिक चरमपंथियों के लिए नए सदस्यों की भर्ती के लिए अल कायदा जैसे समूहों के लिए एक माइन यानी कि खान के रूप में कार्य करता है। गौरतलब है कि तबलीगी रंगरूट कट्टरपंथी इस्लामवाद की दुनिया से पहली बार रूबरू तब होते हैं जब वो अपना प्रारंभिक प्रशिक्षण प्राप्त करने के लिए कहाँ जाते हैं? पाकिस्तान। हमें रिपोर्ट मिली है, ऐसा रिपोर्टर्स कह रहे हैं कि हमें रिपोर्ट मिली है कि एक बार पाकिस्तान में भर्ती होने के बाद विभिन्न कट्टरपंथी इस्लामिक समूहों के प्रतिनिधि जो उनके कमांडर होते हैं, जैसे कि हरकत उल मुजाहिदीन, तालिबान और अलकायदा, इनके जो कमांडर लोग होते हैं उन्हें सक्रिय रूप से लुभाने के लिए यहाँ पर जाते हैं। जब तक तबलीगी जमात की ट्रेनिंग हो रही होती है पाकिस्तान में, तो वहाँ पर इनके पास में लोग जाते हैं और उन्हें सैन्य प्रशिक्षण देने की बात भी करते हैं और उनमें से कुछ लोग जो होते हैं वो स्वीकार भी कर लेते हैं इन प्रस्तावों को। उदाहरण के लिए एक यहाँ पर बात रखी गई है जॉन वॉकर लिंड की, एक अमेरिकी जो अफगानिस्तान में तालिबान के समर्थन के लिए जेल की सज़ा काट रहा है। हुआ क्या कि उन्नीस सौ अट्ठानवे में पाकिस्तान में तबलीगी प्रचारकों के साथ उसने कूच किया ताकि तालिबान में शामिल होने से पहले अपने इस्लामिक अध्ययनों को वो आगे बढ़ा सके। तबलीगी की जो सख्त विश्वास प्रणाली है और स्वच्छंद मुसलमानों को जो वहाँ पर टाइट करके रखा जाता है और रूढ़िवादी जो ऑर्थोडॉक्स इस्लाम है उसके विश्वास पर वापस लाने के लिए जो उनकी सख्त रणनीतियाँ हैं, उन लोगों से कुछ लोग परेशान हो जाते हैं। इस तरीके की हरकतों की वजह से ही वहाँ के युवाजन निकलते हैं और वहाँ से उनको कौन कैच करता है? जिहादी कुम्हार। जिहादी कुम्हार तबलीगी जमात से निकलने वाले इन रंगरूटों यानी कि कच्ची मिट्टी की ही तलाश में बैठे रहते हैं। ये जो लड़के जो होते हैं वो कौन होते हैं? या तो अति उत्साही होते हैं या फिर नए नए बने हुए मुसलमान होते हैं। इनको अपने विश्वास को जीने और विकसित करने के लिए अधिक स्पेस मिल जाता है जब वो लोग, जब वो कमांडर्स के संपर्क में आते हैं। उनको लगता है कि हम ऑर्थोडॉक्स इस्लाम के तरीके से वही बड़े भाई का कुर्ता, छोटे भाई का पजामा, door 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 to door जाना, कहीं अनाज मांगना, कहीं फिर उनके मदरसों के लिए काम करना या फिर लोगों में जा कर के तबलीग करना, इससे बेहतर है कि हम सीधे हथियार उठाएं। इसी चीज़ का पूरा पूरा फ़ायदा उठाते हैं ये आतंकवादी संगठन। हालांकि देखने से ऐसा लगेगा कि टीजे एक सौम्य संदेश को बढ़ावा देता है, इस्लाम का प्रचार प्रसार करता है, लेकिन वही रूढ़िवादी इस्लामिक मूल्य जो कि तबलीगी दो लोगों के द्वारा दिए गए थे, वही जिहादी विचारधारा का हिस्सा हैं।
जानबूझ करके स्ट्रिक्ट दिखाया जा, स्ट्रिक्टनेस दिखाई जाती है और वहाँ से स्वच्छंद लौंडों को निकाला जाता है ताकि वो जिहाद में शामिल हो सकें। और इसलिए तबलीगी आंदोलन के लिए आकर्षित हुए कुछ मुसलमानों को जिहादियों का साथी बनने में आकर्षित किया जाता है, अट्रैक्ट किया जाता है, क्योंकि जितने भी आतंकवादी संगठन होते हैं वो इन तबलीगी जमातों के प्रशिक्षण केंद्रों के चारों तरफ चुंबक की तरह लग जाते हैं और वहाँ से फिर अट्रैक्ट करते हैं जो अपने जैसे लोग हैं। इसके अलावा अपने राजनीतिक विश्वास प्रणाली के कारण से टीजे व्यक्तिगत तबलीगी के जो विचारधारा है उसमें एक अंतर छोड़ देता है, और वो क्या है कि जो नौसिखिए लड़के लौंडे हैं वो राजनीतिक और सार्वजनिक मामलों से दूर रहेंगे, जबकि दूसरी तरफ वो लोग जो चुम्बक बन करके चारों तरफ फिरते हैं वो इस बात का विश्वास दिलाते हैं कि हम लोगों के ऊपर बहुत ज़्यादा अत्याचार हो रहा है। ऐसे समय में भी वो लड़के अपने आप को तबलीग से अलग कर लेते हैं, वहाँ से उनका मोह भंग हो जाता है और वो जा कर के आतंकवादी संगठनों की तरफ मुड़ जाते हैं। अब यहाँ से वो लोग बताते हैं कि अच्छे मुसलमानों को जीवन के अन्याय से कैसे निपटना चाहिए, और वो निपटाना कौन सा है, रॉकेट लॉन्चर तक उसकी ट्रेनिंग जाती है। एक बार जब एक सूत्रधार ऐसे उम्मीदवारों की पहचान कर लेता है तो वह अक्सर उन्हें मस्जिद या सामुदायिक केंद्रों में मुख्य मंडली से अलग कर देता है, उनको छोटे-छोटे जो ग्रुप्स होते हैं उनमें बांट देता है और फिर उनके स्टडी सेंटर्स में डाल देता है दस-दस की तादाद में, जहां उन्हें जिहादी विचारधारा के बारे में आसानी से पता लग जाता है। अक्सर ये भी देखा गया है कि जिन लोगों के मित्र या रिश्तेदार जो हैं वो कट्टरपंथी इस्लामिक विचारधारा का अनुसरण कर रहे होते हैं, पहले से पहले उसके फॉलोवर होते हैं, वो लोग बहुत आसानी से और बहुत जल्दी ही कट्टरपंथी हो जाते हैं। टीजे से कट्टरपंथी इस्लाम की छलांग लगाने वाले लोगों के उदाहरण भी हमें देखने को मिलते हैं। 7 जुलाई 2005 लंदन बम विस्फोटों के लिए जिम्मेदार सेल के दो प्रमुख सदस्य थे, मोहम्मद सिद्दीक खान और शहजाद तनवीर। दोनों के दोनों ही टीजे के संपर्क में आने के बाद में अपने जीवन में थोड़ा सा बदलाव उन्होंने फील किया। फिर 2001 में उन्होंने तबलीगी मस्जिद को छोड़ दिया। अब वे ब्रिटिश शहर बेस्टन में भाग ले रहे हैं, क्योंकि उन्होंने पाया कि यह बहुत अधिक राजनीतिक है। वे जाहिर तौर पर मस्जिद के बुजुर्गों से बहुत ज़्यादा निराश और परेशान थे, जिन्होंने उनको मस्जिद के अंदर राजनीतिक चर्चाएं करने के लिए पूरी तरीके से मना कर रखा था। खान और तंवर दोनों तबलीगी मस्जिद को छोड़कर के बाद में बेस्टन में एक छोटे से Iqra learning centre book store में जाने लगे। वहाँ वे मिलते हैं इराक, कश्मीर और चेचन्या के से आने वाले लोगों से, और वहाँ पर चर्चाएं करते हैं कि पूरे के पूरे विश्व में इस्लाम के खिलाफ क्या-क्या चल रहा है। इवन दुकान के जो प्रोपराइटर्स थे उन्होंने कुछ फेक वीडियोस भी बनाए हुए थे और वो उन लोगों को दिखाते थे कि ये देखिए हमारे खिलाफ पूरे विश्व में क्या-क्या हो रहा है, जिससे कि युवा मुसलमानों को भड़काया जा सके। इस प्रकार से फिर वो लोग आतंकवादी प्रशिक्षण में भाग लेने, उसके बाद में यूनाइटेड किंगडम लौटने और वहाँ पर आकर के सुसाइड बॉम्ब बॉम्बर बनने तक के एक अंजाम को पूरा खाका उसका तैयार कर चुके थे। इसके लिए वो पाकिस्तान जाने की तैयारी में थे, लेकिन बीच में उन दोनों की मौत हो गई। टीजे का उपयोग जिहादियों द्वारा भर्ती के लिए कवर के रूप में बहुत अच्छे तरीके से किया जाता है। खान और तनवीर की तरह ही बहुत सारे जिहादी प्रशिक्षण के लिए पाकिस्तान की यात्रा करने की इच्छा रखते हैं, जबकि कुछ लोग ऐसे होते हैं जो अफगानिस्तान भी जाते हैं, कुछ ऐसे हैं जो कश्मीर भी जाना चाहते हैं। हम बहुत सारे तबलीगी आतंकवादियों का जिक्र कर सकते हैं, लेकिन इसमें से एक प्रमुख है बैटल। ये प्रमुख था जो बांग्लादेश से पाकिस्तान या फिर अफगानिस्तान के लिए अपना रास्ता बनाने में असमर्थ रहा। बाद में ये संयुक्त राज्य में वापस आ गया, जहां उससे बाद में गिरफ्तार कर लिया गया और अमेरिका के खिलाफ देशद्रोही षड्यंत्र और युद्ध छेड़ने के आरोप में दोषी ठहराए जाने के बाद में उसे 18 साल की कड़ी सजा सुनाई गई थी। वहां से पूछताछ में भी तबलीगी जमात के विषय में उसने बहुत सारे खुलासे किए थे। इसी तरह से 2001 के वसंत में तथाकथित लैकवाना सी सेल के सदस्यों ने भी टीजे प्रशिक्षण केंद्र में इस्लामिक मजहब और संस्कृति का अध्ययन करने के बहाने से पाकिस्तान की यात्रा की थी। वास्तव में इन्होंने पाकिस्तान से अफगानिस्तान की यात्रा की, जहां वे अलकायदा द्वारा चलाए जा रहे प्रशिक्षण स्थल अल फारूक शिविर में प्रशिक्षण में शामिल हुए। फिर से इन्होंने टीजे को यात्रा के लिए कवर के रूप में इस्तेमाल किया। वहां पर कहकर ये जाते हैं कि हम तबलीगी जमात में जा रहे हैं, लेकिन इन्होंने क्या किया, इन्होंने अफगानिस्तान जाकर के आतंकवादी प्रशिक्षण लिया। इसी प्रकार से किस प्रकार भारत के स्टूडेंट भाग करके सीधे सीधे आईएसआईएस में भर्ती हो जाते हैं, क्योंकि उनको पहुंचाने के लिए पूरे सारे के सारे जुगाड़ लगाए जा चुके होते हैं। फिर भी यह एक खुफिया तरीके से काम करने वाले संगठन है। इनके बारे में बहुत ही कम लोगों को पता है और इनके बारे में अधिकतर खुलासे नहीं होते हैं। लेकिन यहाँ पर फ्रेड और स्कॉट बताते हैं, अपने इन खुलासों में अगले खुलासे करते हैं कि इसी तरीके की मंडलियों में जो जमातें लगती हैं, इन्हीं तरीके की मंडलियों में अलग-अलग विचारधारा के बच्चों को छांटा जाता है और वहाँ से उनको अलग-अलग कार्यों के लिए भेजा जाता है। जो लड़के स्मार्ट होते हैं उनको लव जिहाद में शामिल किया जाता है। जो लोग किसी भी तरीके से किसी भी प्रकार का जिहाद कर सकते हैं उनको उन उन सड़कों पर फेंक दिया जाता है और पीछे से उनको पूरी पूरी सपोर्ट की जाती है, जो कि अन्य किसी भी धर्म या मजहब में नहीं की जाती है। जो अच्छे और जिहादी किस्म के लड़के होते हैं उनको जिहाद के लिए भेजा जाता है। जो IT sector में बहुत अच्छे हैं उनको कंपनीज में भेजा जाता है। लेकिन कुछ लोग ऐसे होते हैं जो फिर IT का प्रयोग, अपने ज्ञान का प्रयोग आतंकवादी संगठनों के लिए करना चाहते हैं, तो वो उनको वहाँ पर भी रखते हैं। और बहुत सारे फ्रॉड वीडियोस, बहुत सारे फ्रॉड ट्रेंड्स भी वहाँ से चलवाते हैं। अक्सर आपने देखा होगा कि ट्विटर पर राष्ट्रवादी ताकतों के खिलाफ बहुत बड़ी मात्रा में ट्रेंड चलाए जाते हैं, जो ट्रेंड इस्लामिक कंट्रीज से भी उसको सपोर्ट करने के लिए लोग आते हैं, वो सब जाल इन्हीं का होता है। अब देखते हैं कि क्या एनएसए अजीत डोभाल, जो कि बहुत समय पहले ही तबलीगी जमात को देश के लिए खतरा बता चुके हैं, वो पिछले छः साल में क्या कर पाए हैं और आगे वो क्या करेंगे। देश का दुर्भाग्य है कि हम सेक्युलरिज्म के चलते हुए अपने देश को नहीं बचा पाते और हमें पता होते हुए भी जब पूरा विश्व जान रहा है कि ये संगठन कितने खतरनाक हैं, हम लोग भी जानते हैं, हमारे एनएसए भी जानते हैं, फिर भी इनके ऊपर कोई लगाम नहीं लगा पाते, फिर तो हमारा भगवान ही मालिक है। आज जो तबलीग जमात थूकलीगी जमात बना हुआ है, उसके चलते ही हमारे जो कर्फ्यूज़ हैं, लॉकडाउन्स हैं, वो आगे बढ़ते जा रहे हैं। अगर वीडियो आपको अच्छा लगे तो इसको सबके साथ में शेयर करें। मेरे संग बोले सत्य सनातन वैदिक धर्म की जय। जय हिंद, वंदे मातरम।